बात करते हैं isro के 2024 के missions की। ISRO Indian Space Research Organisation. सबसे पहला है एक्सपोसेट। एक्सपोसेट अपने इंडिया का पहला पोलरीमेट्री मिशन है। पोलरीमेट्री क्या होती है? जो लाइट्स को, जो लाइट होती है ना हमारे चारों तरफ जो लाइट प्रेजेंट है उसको स्टडी करती है कि किस तरह से ये चलती हैं और किस तरह से हमारे, हमारे जो स-, जो साइंटिस्ट, साइंटिफिक जो एक्सपेरिमेंट्स होते हैं उनको इंपैक्ट करते हैं। तो उसको स्टडी करने के लिए एक्सपोसेट को लॉन्च किया गया था और ये 1 जनवरी 2024 को इस सैटेलाइट के ऊपर अपना जो स्पेस क्राफ्ट अपना isro का P S L V C fifty eight ये कैरी लेकर, अ, गया था इसको, एक्सपोसेट को। तो बेसिकली एक्सपोसेट या फिर एक्सरे पोलरीमीटर सैटेलाइट, इसकी फुल फॉर्म है एक्सरे पोलरीमीटर सैटेलाइट। ये पांच, इसका जो लाइफ टाइम रहेगा वो 5 साल के लिए रहेगा, ठीक है। उसी प्रकार दूसरा है NISAR. NISAR is what? NISAR is the joint collaboration between NASA and ISRO. तो nasa और isro का ये एक जॉइंट प्रोजेक्ट है, याद रखें। और <clears throat> ये क्या होगी? एक लो अर्थ ऑब्जर्वेटरी। ये अर्थ है तो लो अर्थ होगी। एक ये, अ, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है, अभी तक लॉन्च नहीं हुआ है, जनवरी में लॉन्च होना था बट डिले हो गया है और अभी अप, हो सकता है कि अप्रैल के अंदर ये लॉन्च हो, ठीक है ना। तो आप याद रखें, इसको आपको करना है। और करेगी क्या ये जो सैटेलाइट होगी, निसार जो सैटेलाइट होगा, ये ग्लोब का, पूरे ग्लोब का 12 दिन के अंदर अंदर पूरे ग्लोब का मैप बना देगा, ठीक है। तो ये अपना जॉइंट है, अ, जॉइंट वेंचर है isro और nasa का। उसी प्रकार तीसरा है हमारा इंसेंट, इनसेट थ्री डी एस। ये जो सैटेलाइट थी ये 17 फरवरी 2024 को लॉन्च हुई थी और इसका काम था कि ये एक मीटियोरोलॉजिकल सैटेलाइट है, तो क्लाइमेट से रिलेटेड है कि weather monitoring and forecasting. Weather monitoring, climate change हो रहा है तो हमें फोरकास्टिंग की बहुत जरूरत है कि पहले ही हमें पता चल जाए कि साइक्लोन आने वाला है, इस तरह से वेदर कंडीशंस चेंज होने वाली है। और इनसेट थ्री डी एस ने एक हमें एक मैप बना के दिया है, थ्री डी मॉडल बना के दिया है और ये उनके द्वारा, इस सैटेलाइट के द्वारा हमें फोटो प्रदान की गई है। ये इनसेट थ्री डी एस की पहली इमेज है, ओके। सात मार्च को, 7 मार्च 2024 की उसने भेजी थी। सैटेलाइट लॉन्च हुई थी 17 मार्च 2024 और सबसे पहली फोटो उसने भेजी, उन्होंने भेजी है वहां से, वो है 7 मार्च को ये वाली, ओके। इनसेट थ्री डी एस आप याद रखें। उसी प्रकार फिर आता है SpaDeX. SpaDeX space docking experiment, जो कि chandrayaan 4 का बैकबोन की टेक्नोलॉजी, मतलब chandrayaan 4 की टेक्नोलॉजी बनाने के लिए काम आ रहा है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, ट्विन spacecraft missions होगा। जैसे आप देख पा रहे हो कि इसमें दो spacecraft है। Can you see the both spacecraft, कि एक तो इसको लेकर जा रही है और दूसरी क्या होगी, वापस, मतलब एक तो लेकर जाएगी और दूसरी में बैठकर हमारे जो एस्ट्रोनॉट्स हैं वो वापस धरती पर आ पाएंगे। ये है स्पेडेक्स एक्सपेरिमेंट, ओके।
ओके, तो ये ऐसा माना जा रहा है कि मिड मिड जून अभी हुआ नहीं है, मिड 2024 में इसको लॉन्च करने का, एक्सपेरिमेंट करने का इसका ड्यू डेट है। उसी प्रकार Shukrayaan, शुक्र मींस वीनस हम लोग बोलते हैं, तो Shukrayaan 1 हमारा isro ने एक जैसे mangalyaan जैसे भेजा था उसी प्रकार Shukrayaan 1 को भेजा जाना है कि दिसंबर 2024 में इसकी लॉन्चिंग हो सकती है। तो बेसिकली इसका काम क्या होगा, इस मिशन का काम होगा स्टडी करना किसको, वीनस की सरफेस को। और सबसे गर्म, मैं आपको बता दूं, सबसे गर्म जो प्लेनेट है ना वो मरकरी नहीं है, वो वीनस है, याद रखें इस बात को। ओके, चलिए, और देखो इसी चीज को पढ़ने के लिए हम लोग वीनस पे ज्यादा इंटरेस्टेड हैं कि ऐसा क्या है वीनस में जो कि मरक्यूरी पास होने के बावजूद भी गर्म नहीं होता है, वीनस इतना ज्यादा गर्म रहता है। ठीक है, ये आप याद रखें। फिर है mangalyaan 2। तो mangalyaan 1 का तो एकदम ग्रांड सक्सेस हुआ था, मूवी भी आई थी, आप जाकर देखिए किस तरह से बना है, एक रेप्लिका होता है, किस तरह से एक्साइटमेंट होती है, फेलियर को कैसे डील किया जाता है, सारी की सारी चीजें आपको पता चलती हैं। और mangalyaan 1 से रिलेटेड जो बेस्ट उसमें यह था कि वो एक वुमन के द्वारा हेड किया गया था, तो ये भी एक प्रगति शो करती है, हमारे कमिटमेंट शो करता है इंडिया का कि वुमन एम्पावरमेंट के लिए। तो mangalyaan 1 की जो सक्सेस के बाद में isro ने अब mangalyaan 2 को लॉन्च करने का आ, फैसला किया है और रिपोर्ट ये करती है कि हम लोग mangalyaan की सरफेस की स्टडी करेंगे, climate, weather conditions of red planet. तो रेड प्लेनेट किसको कहा जाता है, मार्स को ही रेड प्लेनेट कहा जाता है, ये आपको याद रखना है। ओके, mangalyaan 2। फिर है, बड़ा ही चर्चा में है gaganyaan mission. Gaganyaan mission में हम लोग एस्ट्रोनॉट्स भेज रहे हैं स्पेस में, और वो एस्ट्रोनॉट्स वापस, मतलब अपना एक पहला ऐसा मिशन है जिसमें हम लोग किसी इंसान को भेज रहे हैं स्पेस के अंदर। हमारे जो राकेश जी हैं वो गए थे वहां पर, बट वो रशिया की यान पे गए थे, हमारा यान नहीं था। तो ये हमारा भारत का एक है। और 4 एस्ट्रोनॉट्स चूज किए गए हैं गवर्नमेंट के द्वारा। इनका नाम है शुभांशु शुक्ला, प्रशांत बालाकृष्ण नायर, अंगद प्रताप, अजीत कृष्णन। ये चारों जो एस्ट्रोनॉट्स हैं इनको सेलेक्ट किया गया कि ये जाएंगे gaganyaan में बैठ के स्पेस में, ओके, गंगा, gaganyaan mission में, ठीक है ना, आप इसको याद रखें। इंडिया का पहला क्रूड मिशन होगा, मतलब हर बार जो मिशन जाते हैं उसमें कोई भी इंसान नहीं रहता है, इस बार इंसान उसमें बैठे हुए होंगे। और कल ही की न्यूज है, अभी रिसेंट की ही, कि isro ने successfully second test landing of its RLV Pushpak, क्या नाम है इसका, पुष्पक। ये ऐसा है कि इसको लॉन्च किया गया था हवा में, है ना, ऑब्वियसली हवा में ही होगा, हवा में लॉन्च किया गया और ये वापस धरती पर आ गया और इसकी सक्सेसफुल लैंडिंग हो गई। तो ये अपना पहला ऐसा रॉकेट है जो कि वापस रीयूजेबल व्हीकल की तरह वापस आ चुका है और इसकी सक्सेसफुल लैंडिंग हुई है दूसरी बार। पहली बार हो चुकी थी, दूसरी बार ये हुई है। कहां पर हुई? चित्रदुर्ग कर्नाटका के पास में है। तो पुष्पक के बारे में क्वेश्चन आ सकता है कि रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल है। RLV means reusable launch vehicle, ठीक है ना, ये आप याद रखें। तो ये तो इंडिया के थे, कुछ और देशों ने भी बहुत सारे जो है एक्सप्लोरेशन, जो space exploration डाल रखे हैं, जैसे कि चाइना का चैंग 6, यूएस का आर्टमेस आर्टेमिस 2, यूएसए का ही यूरोपा क्लिपर, यूरोप का अरियाना 6 रॉकेट। तो ये कुछ इंडिया के हैं जो सॉरी वर्ल्ड के हैं जो दूसरे देशों ने स्पेस लॉन्चेस को शेड्यूल कर रखे हैं 2024 के लिए। तो इनको भी आपको जब भी ये लॉन्च हो जरूर इनके याद रखें कि कौन से व्हीकल पे गए थे, इनका एम क्या है, यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। और अगर आपको डीप स्टडी करनी है और भी अपडेटेड रहना है तो आप हमारे recorded course, test series, paper 1 के लाइव बैचेस को में एनरोल कर सकते हैं। IFS 30 आपको कूपन कोड अप्लाई करना है, 30% आपको ऑफ मिल जाएगा। तो आज स्टार्ट कर दीजिए UGC NET 2024 की तैयारी IFS के साथ में। मैं मिलता हूं दूसरे वीडियो में। Thank you so much, take care.